holi का त्यौहार आते ही हम सभी के घरों में बहुत तरीके के पापड़ और चिप्स बनाए जाते हैं। तो आज आपके साथ हम ऐसी ही एक recipe शेयर करने वाले हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत भी है। दिखने में जितनी ये सुंदर है, बनाने में उतनी ही ज़्यादा आसान है और खाने में तो ये सुपर टेस्टी है। सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी और बहुत ही कम सामान के साथ बनकर तैयार होगी। बहुत ही कम, इनफैक्ट केवल एक ही सामान से बनकर ये तैयार होगी। बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं है। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। recipe पसंद आएगी ना तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। साथ ही बने बेल आइकॉन को भी प्रेस कीजिएगा, जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो यहाँ पर हमने एक कप साबूदाना लिया हुआ है और एक कप साबूदाने को हम इससे बनाएंगे, मतलब एक ही कप साबूदाने से इस recipe को हम बनाने वाले हैं। ये मीडियम साइज़ का साबूदाना है जिससे हम व्रत में खिचड़ी बनाते हैं, वही साबूदाना है। तो अब इसको ना दो से तीन बार अच्छे से हम पानी से साफ़ कर लेंगे और उसके बाद क्या करना है ना, जितना हमने साबूदाना लिया है यानी कि एक कप, तो उतना ही एक कप पानी डालकर और इसको हम पाँच से छः घंटे के लिए फूलने के लिए रख देंगे। पाँच से छः घंटे में साबूदाना काफ़ी अच्छे से फूल जाता है। अगर आपको थोड़ी जल्दी हो तो आप इसमें गर्म पानी का इस्तेमाल कर लें तो दो घंटे में काफ़ी अच्छे से फूल जाएगा। तो बस एक कप हमने पानी डाल दिया है। अब इसको हम ढक देते हैं और पाँच से छः घंटे के लिए इसको हम फूलने देते हैं। तब तक में ये बहुत ही अच्छे से फूल जाएगा। तो ये देखिए साबूदाना काफ़ी अच्छे से फूल चुका है और जब आप इसको हाथ से मैश करेंगे ना तो ये बहुत ही आसानी से मैश हो रहा है। ये देखिए, तो इसी तरीके का साबूदाना हमको चाहिए होगा, काफ़ी ईजिली वो मैश हो जाए क्योंकि हम इसको पकाने वाले नहीं हैं ना तो इसे हमें गैस पे पकाना है। अब हमने इसको एक मिक्सी के जार में डालना है और इसमें हम पानी या कुछ भी नहीं डालेंगे। तो बस डायरेक्ट इसको ऐसे ही चलिए हम पीस लेते हैं, पानी नहीं डालना है। आप थोड़ा-थोड़ा करके इसको पीसें और एकदम फाइन पेस्ट इसका हमें चाहिए होगा। तो ये देखिए साबूदाने को तो हमने पीस लिया है, एकदम फाइन इसका पेस्ट बन चुका है। तो अब इसे क्या करना है ना, हमें एक स्ट्रेनर लेना है, इसमें हमें छानना होगा क्योंकि कितना भी इसको हम बारीक कर लें थोड़े बहुत कण इसके रह ही जाएंगे, यानी साबूदाने के जो चंक्स होते हैं वो बहुत ही अच्छे से नहीं पिस पाते हैं। तो इसको छानना काफ़ी ज़रूरी होता है। तो इसमें थोड़ी सी मेहनत तो आपको लगेगी, अगर अच्छी चीज़ें खानी है तो मेहनत तो करना ही पड़ता है, है ना। तो बस इसी तरीके से चार से पाँच मिनट का टाइम लग जाएगा इसको छानने में। तो बस इसी तरीके से हम इसको छान लेते हैं। ये देखिए एकदम क्रीम जैसे होता है ना, सेम उसी तरीके का ये हो चुका है, एकदम स्मूथ इसका पेस्ट हमारा तैयार हो चुका है। तो आपने देखा ना कि ना तो हमें गैस जलाना है और ना हमें बहुत मेहनत करनी है। तो अब इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देते हैं और इसको हम मिक्स कर देते हैं। तो देखा आपने कितना ज़्यादा ये आसान है ना। तो बस नमक को डालने के बाद अच्छे से हमें इसको मिक्स करना है और इसमें हम कुछ भी नहीं डालेंगे। तो आप चाहें तो आप इसको सिंपल वाइट कलर में भी बना सकते हैं, लेकिन इसको हम कलरफुल बनाने वाले हैं। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा फूड कलर का इस्तेमाल करेंगे, उससे ना ये काफ़ी खूबसूरत भी लगता है। और अगर आपके घर में बच्चे हों तो उनको ये बहुत पसंद आती है, क्योंकि बच्चों को कलरफुल चीज़ें पसंद होती ही हैं। तो ये देखिए यहाँ पे हमने थोड़े से कलर लिए हैं जिसको हम थोड़ा-थोड़ा सा करके इसमें डाल देते हैं। तो इसीलिए हमने इसको कई भागों में डिवाइड कर लिया है। तो चलिए फूड कलर मिला देते हैं अच्छे से इसमें।
और अगर आपको कलर नहीं पसंद है ना तो आप इसको डायरेक्ट वाइट भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमने ये चार कलर इस्तेमाल किए हैं, यानी कि तीन कलर इस्तेमाल किए हैं। आप इसमें बहुत सारे कलर का भी इस्तेमाल करके बना सकते हैं। और इसको बनाने के लिए यहाँ पे हमने ये जो बैग आते हैं ना पॉलीथीन वाले, जिसमें हम प्रसाद या इस तरीके की कुछ और चीज़ें देते हैं ना, ये मार्केट में काफ़ी आसानी से मिल जाती है ये लॉक वाला। तो आप चाहें अगर आपके पास हो तो इसमें बना सकते हैं, या तो फिर कोई भी पॉलीथीन सब्जी वाली भी ले सकते हैं, या तो फिर जैसे नमक का पैकेट होता है, दूध का पैकेट होता है, उसमें भी आप इसको भरकर आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए अब इसको हम भर लेते हैं। ये जो सारे कलर है ना, वो अलग अलग बैग में हमने इस तरीके का रबड़ लगाकर इसको पैक कर लिया है। तो हमारा ये तो तैयार हो चुका है। अब इसमें क्या करना है ना, एक हमें कट लगा देनी है। तो कट ना हमें बहुत पतला नहीं लगाना है, लेकिन आप बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं लगाना है। तो देखिए हमने कट लगा लिया है। तो चलिए अब इसकी इमरती बनाना स्टार्ट करते हैं। तो आप इसको साबूदाने का fryums बोल सकते हैं या साबूदाने की इमरती बोल सकते हैं, जो भी आप बोलना चाहें आप इसको बोल सकते हैं, या अगर कोई और नाम आपके दिमाग में होगा तो हमें ज़रूर बताइएगा। तो ये देखिए इस तरीके से ऐसे घुमाते हुए इसकी डिज़ाइन हम बना लेते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा आसान है। ये देखिए, तो आप हमसे भी अच्छा डिज़ाइन बना सकते हैं या फिर जो आपको डिज़ाइन आती हो उस तरीके का भी बना सकते हैं, लेकिन इसको हम इमरती का ही शेप देना चाह रहे थे, इसीलिए हमने उसको इसी तरीके का बनाया है। तो कलरफुल दिखने में कितना ये सुंदर लग रहा है ना। तो अब इसको हम सूखने देते हैं और ये एक दिन में बहुत अच्छे से सूख जाता है। पंखे की हवा में भी आप इसको सुखाएंगे तो बहुत ही आसानी से ये सूख जाता है। तो चलिए इसको हम सूखने देते हैं, मिलते हैं हम सूखने के बाद। तो हमारे ये साबूदाने के जो fryums हैं, यानी साबूदाने की जो इमरती है, वो काफ़ी अच्छे से सूख चुकी है। आप देख सकते हैं इसका कलर कितना सुंदर आया है। बस हाँ, और इसके डिज़ाइन देखिए कहीं से जो है ख़राब भी नहीं हुई है। लेकिन हाँ, अगर आप इसको बहुत पतला बनाएंगे ना तब फिर ये टूट जाएंगे। जैसे कि मेरे कुछ पतले हो गए थे जो कि टूट गए हैं, वो भी अभी आपको दिखा देते हैं हम। इसी में मैंने उसको रखा हुआ है। और जो हमने थोड़े से मोटे बनाए थे ना, वो बहुत ही अच्छे से इसकी डिज़ाइन बनकर आई है, जो बिल्कुल टूटी नहीं है और दिखने में काफ़ी सुंदर लग रही है। तो है ना इसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान। तो इस तरीके की बहुत सारी recipe हमारे चैनल पर अपलोड है, आप जाकर देख सकते हैं। तो ये देखिए जो हमने पतला बनाया था ना, वो टूट भी गया है। तो इसको ना बहुत पतला बनाने की कोशिश ना करें, अगर पतला बनाएंगे तो सूखने के बाद ये और पतला हो जाता है, तो इसीलिए ये टूट जाता है। पापड़ हो या चिप्स हो, इसकी हमने बहुत सारी वेराइटी, बहुत तरीके की recipe अपने चैनल पर अपलोड की है। तो आप जाकर एक बार चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। और ट्राई करने के बाद अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही बने बेल आइकॉन को भी प्रेस कीजिएगा, जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो देखिए फ्राई करने के बाद भी ये कितने अच्छे से बड़े भी हो गए हैं फूल करना, जो दिखने में काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। और फ्राई होने के बाद इसका जो कलर है ना, वो थोड़ा सा लाइट हो जाता है। तो बिना गैस जलाए बनने वाली ये recipe I hope कि आज ज़रूर पसंद आई होगी आपको। और पसंद आई होगी ना तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हम मिलते हैं एक नई recipe के साथ एक नए वीडियो में। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।